नमस्कार मैं हूँ अंकिता सिंग आप देख रहें प्राइम न्यूस 24 केंद्र सरकार द्वारा संचालित ट्राइफ्रे ट्राइबल कॉपरेटिव मार्केटिंग फेडरेशन अफ इंडिया की प्रबंदक निर्देशक तीन दिवसी बस्तर दौरे में पहुचे इस दौरान प्रबंदक निर्देशक नहीं बस्तर में संचालित विभिन प्रंसकरण केंद्रों का दौरा किया सनिवार को पत्रकारों से चर्चा करते हुए प्रबंदक निर्देशक ने बस्तर की 32% आबादी वनोपच पर निर्भर होनी की बात कही प्रवंद्यक निर्देशक ने दावा किया कि 50.000 करोड रुपे का रो माटेरियल हर वर्ज बस्तर के वनों से निकलता है वर्तबान समय में वन धन समिती के जरिये इन वन उपच की खरीद होती है बस्तर के वन उपच को अब देश दुनिया तक पहुचाने के लिए उद्योग की स्थापना करने की योजना बनाई गई है प्रतेक उद्योग में 10,000 महिलाओं को रोजगार देने का लक्ष रखा गया है ऐसी पूरी 10 उद्योग बस्तर संभाग में स्थापित करने की योजना ट्रांस्वेट ने बनाई है मुहमद अलताफ जग दलरपुर जिला बस्तर 36 गर जो बस्तर का जो रिदय है वो यहां के वनों में बस्ता है और बस्तर के वनों में पर लगभर बस्तर के 32 परसंट आवादी अधारित है और इनका लगभर पचास अजार करोड का रो माटीरियल इन वनों में संग रही थे जो हर साल जिसका विक्रे होता है अब उसको उन आदिवासियों के हित में क्या किया जाए कि अधिक से अधिक उनका लाव आदिवासियों को मिले क्योंकि जो हमारा forest rights Act है उसमें उनको मालिक बनाए ho गया वनुपूज का माले कि žंगलों के लगुन को जिल्सक्राशन uniqu बग आठ सो केंद्रों पर लगुवनों फुजों का क्राय करता है 75 लगुवनों फुजों की नियूंतम मूल ने धारित कर दी गई है इम्ली जो कभी 6 रुपे किलो बिक्ति थी अब 36 रुपे किलो उसका सबर्तन मूल ने गोशित है इसी प्रकार प्रसंसकरण की प्रक्रिया मैंने देखा महिलाएं बैटके इम्ली का बीज निकालके रेशा निकालके उसके ब्रिक्स बनाके चपाती बनाके चटनी बनाके पाउडर बनाके सौस बनाके बेच रही है तो यह प्रसंसकरण का काम शुरू हो गया अब उसको उद्योग के रूप में जो 200 महिलाएं कर रह इस अनुपात में यागा पोटेंशियल है